हेलो दोस्तों कैसे हैं आप उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और आपकी ब्यूस्टी सीडिय एक्जाम को लेकर भी तयार याच्छी चल रही होगी मैं आपके लिए मेहनत से और जीजान लगाकर वीडियो बिना रहा हूं तो मेरे चैनल को सपोर्ट करें और आपके लिए इसी करम में गणित शिक्षन से सम्मंदित फ़र्ष्ट यूनिट के कुछ इंपोर्टेंट क्वेस्टन आंस्वार सोट क्वेस्टन आंस्वार लेकर हाजिर हूं आपके लिए अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेर भी जरूर करें लैंसे बहुआ संटाइब्क प्रेस्टन लेते हैं पहले प्रशन है इंट्रोदक्षिं टू मैटमेटिक्स फिलोसपी के लेख कौन है तो इस पुमक करें Pers censorship कण कारण विकास हुआ थो यह टऊल्विद्या में प्रूचि के खाल बहारत में जरत अक्तों अटांजे को ह ny इसा पूर्व से चार सा पूर्व तक का प्रमुक गनित गरंत कौन-कौन से हैं तो इसमें इस्ताना आंगे शूत्र भगवती शूत्र अनुजोग द्वार शूत्र तीनों गरंत आएंगे तो इसका ऑप्शन बेदे सही हो जाएगा उप्रोप्रस अभी नेक्स्ट क्विश्टन है गोले के प्रेश्टेतल का सुद्दमान एंपाई का 22 बटा साथ कमान किस गरंत की देन है तो यह हो जाएगा महासिदान्त की देन है नेक्स्ट है त्रिकॉनमिती में व्यूत्क्रम ज्या का प्रयोग सरवप्रतम किस ने किया था त्रिकॉनमिती में व्यूत्क्रम ज्या का प्रयोग सरवप्रतम आर्रभटा प्रतम ने किया था नेक्स्ट क्विस्टन की तरफ बढ़ते हैं उससे उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपके लिए एक्जाम में चार से पांच बहु के कलपात में कृष्ण भी आने की संभावना है नेक्स्ट क्विस्टन है किस सवर्पा में साथ आधारेत इस्थाणिमान सेक्सीञ प्रणालि का अब्योग गयाapore तो ίह में हो जाएका ons शुबार्म भर्रिग्वेद गौनेति अप्षाने यह संभाइग होना गर्णित श tą nell करती शोर्य प्रिब्पती चंद्र प्रिण धरल मैं से थरॉमिय से अंसर था ज्या है एंदर nuanced a आस्ब दो कि यह गरंड जैनधर्म से सम्मंदित संभ से गरंत हैं गरत सार संग्रें के रचनाखार कौन्ध हैECHそう इसका तरो जाएगा महाविराचार धर गृत सार संग्रें के रचनाकार थे कि अगला प्रश्ना है कि सकाल को भारतियेène स्वर्ण किहाँ तो मध्यकाल को भारतिय काल का स्वर्ण यूग कहा जाएगा क्योंकि यह 400 इसा पुर्व से 1200 इसा पुर्व तक का समय पिरिड है जिसमें भारत के लिए गणित्य के संबंद में अध्यान के अनेक अनेक वेग्यानिक वे जिनोंने अपनी रचनाओं और कृतियों और आविस्कारों के माध्यम से भारत का विश्व भर में ज्यान के छत्र में नाम उपलब्दी ख्याती प्राप्त की निम्नमेश कौन सा देश सुनने का विस्कारक हैं तो इसका उत्तर होगा आपसंदे भारत दोस्तो इसका भी ऑप्संदे उत्तर होगा दे भारत ये डैलेट 2016 में पूछा जाचुका है नेक्स्ट बारवा क्विस्चन है कि अंक गनित के प्रमुक गरंत गनित कौमुदी की रचना किस ने की थी तो इसका उत्तर हो जाएगा गनित कौमुदी की रचना नारायन पंडित ने की नेक्स्ट बारवा क्विस्चन है रेखा गनित की वर्तमान सब्दावली निमन में से किस पुस्तक परादरित है तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके रेखा गनित के अधार पर है भारत ने अपने प्रतम अंत्रिक्ष उपकरे का नाम किस गनितग्य के नाम पर रखा था तो इसका उत्तर हो जाएगा आरे भारत ने अपने प्रतम अंत्रिक्ष उपकरे का नाम गनिता चार आरे भट के नाम पर रखा था नेक्स्ट कुस्टन है पर नर्वा नेमन लेकित में से किस गनित के ने लगुतम समापरवर्तिक का आधुनिक नियम प्रतिपादित किया समापरवर्तिक का प्रतिपादन आधुनिक नियम के अनुशार किया था महाविराथ चार लियन नेक्स्ट कुस्टन की तरफ बढ़ते हैं जयामिति के जनमदाता किसे कह जाता है तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके तैल्स जयामिति के जनमदाता तैल्स को कहा जाता है Elementus किसकी रचना है तो यह हो जाएगा Option by Euclid नेमनमेसे किस संख्यापदती में 0 सुन्य के लिए कोई चिन निर्धारत नहीं है तो इसका उत्तर हो जाएगा मिश्र संख्यापदती में 0 सुन्य के लिए कोई चिन निर्धारत नहीं है Next question है 19 निश्वा संकेत के अधार पर संक्या पद्दति को कितने प्रकारों में बांटा गया है तो संकेत के अधार पर संक्या पद्दति को तीन प्रकारों में बांटा गया है नेक्स्ट क्वेस्टन अंतर राष्ट्र परमायन ने संख्खाकन पदती है तो इसमें अंतर राष्ट्र परमायन ने संख्खाकन पदती है हिंदू अरभिक संख्या पदती है रोमन संख्या पदती अंतर राष्ट्र पर नहीं मिस्र भी नहीं माया भी नहीं यह अपने अपन मैंदेशों यहुएं जब्कि हिन्दु अरेभिक संख्या-पद्थिक्रभाभाइन सिंख्याकन पदती है नेक्स्ट वीशाड़ी संख्यास क्वस्चन एंट क्वस्चन इम नबीश अधार वाली संख्या पदती है तो माया सब्यता की जो सिंख्या पर दती हैं उसमें 20 को अधार लिया गया है 20 अधार वाली सिंख्या पर दती है सिदान्त सिरुमनी के लेखक कौन है तो भासकराचार्य सिदान्त सिरुमनी के लेखक है अगला प्रश्न न्यूटन के गुर्तवा क्रिशन सिदांट की भास्कराचार्य ने क्या नाम दिया था तो इसका उत्तर हो जाएगा धारनिकात्मक शक्ति न्यूटन ने जिस सिदांट को गुर्तवा क्रिशन नाम दिया था उस सिदांट को भास्कराचार्य ने धारनिकात्म नाम दिया था नेक्स्ट क्वेस्टन है 24 वा जिसमें गनित ऐसी अमुर्थ ववस्ता का अज्यन है जो अमुर्थ तत्यों से मिलकर बनी है इन तत्यों को मुझे रूप में परिभासित किया गया है उक्तकतन किसका है तो यह उक्तकतन है नेक्स्ट क्वेस्टन है किस ने गनित को बालको के मन मस्तिस्क में तरक करने का रास्ता बनाया तो इसका उत्तर हो जाएगा भाई करने का लोगने लोकन अगनित को बालको के मन मस्तिस्क में अधर्जा करने कि आदा तैस्ता पित करने का रास्ता बनाया है नेक्स्ट और बहुवे कलपी अंतिम ख्वेस्टन है आपका किस ने गनित को सभी विद्वानों का सीहेंद्वार अर्थाद गेट और कुंजी अर्थाद की भी बताया है तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके रोजर बैकन कि बटाया है तो इसका उत्तर हो जाएगा रोजर बैकन अगला प्रश्ण है गनत विज्यान यह गनित संख्या का विज्यान है गनित गनना काविज्ञान गन में तो इसका इचा कर विख्ञान निकाले जा सकते हैं तो इस scrutर हो जाएगा बैंंग догले जा सकते हैं दोस्तों इसका उत्तर क्या होगा ऑप्शन बे दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें अगर अच्छा लगा और आपके लिए यूजबूल हो तो अपने दोस्तों के साथ भी सेर अपने प्रेंश के साथ नेक्ट गुस्तन है अपने गणित में अधार्पूत सरंचना होती है गणित की अधार्पूत सरंचना कौन कौन सी हैople सब्सक्राइब करते हैं तो इसका उत्तर हो जाएगा बीज गनितिये सरंचना में हम योग गुणा तता सामान्य करना अधिस संक्रियाओं का अध्याने करते हैं करमी के शरंचना में प्रत्याइज समलत हैं तो इसमें होगा से बड़ा ग्रेटर दें अधिकर wings करते हैं अधिये लगतinklesात्म घड़ाऊं का विष्वas प्रेला क्वेस्टन आधिस सुब टाउजेशन किसे कहें गे क्या दोस्तों बेना गणना के मात्रा में परिवर्तन को पेचानने की योगता को सुबिटाइजेशन कहते हैं अगला प्रेशने गणना के लिए क्विप नौट का इस्तमाल कहां किया जाता है तो दक्षणी अमरिका और साउथ अमरिका के इंका समराज्जी के एक्विप नौट का इस्तमाल करना के लिए किया जाता है अगला प्रेशने अपने शरीर के अंगों का इस्तमाल संख्या के प्रतिक के रूप में कौन किया करते थे तो इसका उत्तर हो जाएगा अपने आस्ट्रेलिया के नजदे के पापुआ न्यूगिनिक के रहने वाले लोग अपने शरीर के 27 अंगों का इस्तमाल संख्या के प्रतिकों के रूप में करते थे वेशरीर के हिस्सों के नाम का संख्या नाम के लिए करते थे खव्ण ऑगल सोथा क्वेस्टन ना इसमयां अंघश किया अंग्रेजी यू हिंदी में संख्या नाम के प्रयोग में क्धिया एंतर हैं तो इसमें उत्तर लिखेंगे और इसके बाद हमनी संक्याओं को दोड़ाते जाते हैं जबकि हिंसी कि रेते ही अध्में और हंदि में 10 तक किसे दके को उधारने के लिए परके 7 truck इसके बाद बात का संधी विच्षेद करने पर एक से नो तक के नाम और स्थुर अध्यूम मिलता है तो दोस्तों इंग्लिस में 12 तक 12 वे गम को नए नए सब्द यूज़ करने हैं उसके बाद एक नया सब्द अन्य सब्दों से मिलकर ही बनता है एक से नौ दिस तक की जबकि हिंदी में क्या होता है हिंदी में हमें एक से लेकर दस तक की संक्यों को तो अलग-अलग नाम उसे लिखना होता है जिबकि आगे के सब्द संदी विचेद करने पर इन्हीं सब्दों से मिलकर बने होते हों पाए जाते हैं बैबिलोन से बिता की साट अधारित इस्तानिमान सेक्सा गैसीमल अंक प्रणाली में मज़िवर्थी आधार क्या था तो बैबिलोन से बिता की साट अधारित इस्तानिमान सेक्सों के में अंक प्रणाली मज़िवर्थी आधार दस था इसका मज़िवर्थी आधार क्या था अगला प्रेश्ण है माया सर्वेता में संख्या- songs किसे लिए अद्धा तो आप देख सकते हैं कि मैं से लिए उन्हें सर्वेता में संख्या- बेकर लेखते हैं Türkiye नटी लाइन के ऊपर चार ड्लोट कि हैं मैं का सभटा मैं इसी प्रकाय कुछ हमारे यहाँ पर उनस लेकर जाते हैं जब कि वहां पर जीरो एक के लिए सिर्फ एक टिम एक के लिए सिर्फ एक कॉमा का पिर्योग किया जाता था जिसे ये है मैं फंट को तोड़ा बढ़ा कर लेता हूं दोस्तों तो यसे यह हैं चलिएगा भी आपको मैं बताता हूं कि माया सभ्टा में एक के लिए एक कोमा होती थी कि 2 के लिए डो को माओ जाती इसी प्रकार शार तक यह होता पांच के लिए प्रेंप लाइन होती जिवकि 6 के लिए लाइन के उपर एक कोमा हो जाती, 7 के लिए 2 हो जाती, 8 के लिए 3, 9 के लिए 10, 9 के लिए उपर 4 कोमा हो जाती और 10 होते ही दो लाइने खींच दी जाती 11 के लिए उपर 1, 12 के लिए 2, 13 के 3, 14 के लिए 4 और जैसे ही 15 होते उनमें तीन आड़ी लाइन्स हो जाती फिर उसके उपर एक बिंदी के अनुसार 16, 2 का 17, 3 का 18 और 4 का 19 और हमें इसने 19 को पूचा गया तो तीन आड़ी लेखा एक रेखा 5 का मान निर्धारित करती है और उपर की एक एक बिंदी एक केमान को प्रदर्शित करती है तो एक रे खाफा 5 की तो तीनो रेखा 15 की और उपर की बिंदियों को इनके 15, 4, 19 को इस प्रतीकर प्रदर्शित करते हैं नेक्स्ट क्रिश्चन की तरफ बढ़ते हैं माया सब्विता वाले लोगों ने सुनने के प्रियोग कैसे किया माया सब्विता वाले लोगों ने जीरो के लिए प्रतीक जीरो का इस्तमाल किया था जो कि कुछ इस प्रकार दिखाई देता था दोस्तों कैसे दिखाई देता था जीरो माया सब्विता में इस प्रकार मिस्र संक्या पद्दती के मुख्य कमी बताईए मिस्र संक्या पद्दती के मुख्य कमी ये थी कि इसमें लगातार नई प्रतिकों की जुरूत पड़ती थी इस पद्दती का इस्तमाल करते हुए जोड़ना तो ता गटाना जैसी प्रकिरियाओं को चीक ना कठीन या संब वोता था इस प्धति में बिन का इस्तमाल नहीं हो पाता था मिसर केलों इस प्धति पर कारे करता है इसकी प्रतीक बतये अगला प्रश्ण हैं नहीं तो बाइनरी प्रणिती अत्वी आधारी पर कार्गतां जांट जीरू एक दो प्रतीक होते हैं कंप्यूटर किस अधार पर काम करता है दोस्तों बाइनरी पद्धति पर द्वी अधारी पद्धति पर कंप्यूटर काम करता है Next question कि तरफ बढ़ते हैं अगला प्रश्ण है 3 आधारी पदते के चतुराधारी पदती के प्रतीक बताइए तो 3 आधारी पदती के 3 पृतीग है 0, 1, 2, 3 होते हैं तो था 4 आधारी पदती के 4 पृतीग 0, 1, 2, 3 होते हैं अगला प्रश्ण है दास्मिक संख्यापद्दिक्रम को छाव गया हैं सिर्फ एक के संख्या के सथ गणना कर सकते नेक्स्ट विस्ट ने बारवा गनित के प्रकरती का तत्व बताइए तो गनित के के प्रकृती में तत्ुशू हैं realised त hy combination मैं गट गलती होने के मुख कारण क्या हो definitive हैं तो गट में गलती होने के मुख्ञ तीन कारण इस प्रकार लापरवई के कारण होने वाली गलती पूरा पूर्वे निकटम विवाजन होने के कारण गलती अनुमान गलत हो जाना ये भी गलती का बर्म कारण है आज हम मुक्धारा के जिस गनित का इस्तमाल करते हैं वे किन परंपरा से उत्पन हुई है आज हम मुक्धारा के जिस गनित का इस्तमाल करते हैं वे युनानी परंपरा से उत्पन हुई है नेक्स्ट क्वेस् कि भारत में ज्यामितिक ग्यान का इस्तमाल मुख्य ते वेदिक काल की वेदिक काल की हवन कुंड बनाने में या हवन यग्य के लिए कुंड बनाने में किया जाता था नेक्स्ट क्वेश्चन है चीनी गणितिकी प्रमग विश्यस्ता बताईए चीनी गणित बहुती संक्सिप्त था ये कापी हद तक समस्या अधारित था जैसे कलेंडर व्यापार भूमी माप स्थापत्य सास्त्र सरकारी रिकोर्ड और करो की समस्या से जूड़ा हुआ था आधुनिक विद्यालाई गणित किसका अध्यन करता है तो आधुनिक विद्यालाई गणित जिसे गणितग्यों का गणित भी कहा जाता है संख्याओ इस्थानों और गणितिये धरंचना का अध्यन करता है नेक्स्ट क्वेस्टन अपने अटारवा प्रात्मी के स्तर पर ग दिन लंबाई को मापना चैतर पहल परिदी और जामितिया आकारों के बारे में पढ़ाते हैं इसके साथ ही आंखडों का प्रवंदन के कुछ प्रात्मिक अउधारनाव तता संख्याओं और पैटर्ण के बारे में सिखाते हैं नेक्स्ट गुश्चन है एक सत्य गणितिय कथन का उधारन दीजिए तो सत्य गणितिय कथन ये हैं कि दो विसम संख्याओं का जोड हमेसा एक समसंख्या होती हैं दोस्तो ये फैक्ट हैं दो विसम संख्याओं का जोड हमेसा एक समसंख्या होती है तो देख लिए आप जोड कर भी पता कर सकते हैं विसम संख्या क्या है तीन प्लस पांच तो इसका आंस्वर होगा आठ जो की सम है ये दोनों विसम है जबकि ये सम है क्या है सम है तो प्र विमसंख्या बाज्जी का अब जंसम में बोला गया हर एक विमसंख्या बाज्जी लेकिन नेक्स्ट नौ भी विसम संग्या तो है लेकिन अबाजी संग्या बिलकुल नहीं क्योंकि ये तीन से भाजित है तो ये गणित से सम्मंदित असत्यकतन था नेक्स्ट बीश्वा क्वस्चन है एक इसा उदारन दीजिये जिन में गणिती सब्दों को असुद रूप में दैनिक जिवन में प्रियोग किया जाता है तो इसका उतर होगा हाँ अक्सर जब हम गणिती सब्दों को वास्त्रिक जिवन में इस्तमाल करते हैं तो हम उन्हें परिभासा के अनुसार इस्तमाल नहीं करतें ऐसा करने से हो सकता हैं कि उस सब्द का इस्तमाल सुनिश्चित रूप से नहों जिस्से आदा खाना खाते समय बच्चे ने आधी रोटी मांगी तो हम नापकर आधी रोटी नहीं देते। इससे बच्चे में आधे की समझ विक्सित नहीं हो पाती है। वे आदे का मतलब एक रोटी से कम अर्थात एक बटा चार टुकडा एक बटा आठ पुकडा आधी भी समझता है निगमन क्या है तो इसका उत्तर इस तरह से देंगे हम निगमन क्या है इसका उत्तर होगा इस प्रकार के तर्क को जिसमें ग्यान परिणामों परिभासाओ और निशकर्ष नियमों का परियोग किसी चीज को सिद्ध करने के लिए किया जाता है ग्यान परिणामों परिभासाओं और निस्कर्ष नियमों का परियोग किसी चीज को सिद्ध करने के लिए किया जाता है निगमनिक तर्क कहलाता है इस प्रकार का तर्क किसी इसे व्यापक कथन या परिभासा से सुरू होता है जिसे बिना किसी संदे के स्विकार किया जाता है और इससे उपपती के अगले चरण का निगमन किया जाता नैक्स्ट है कि गनित महतपूर्ण विशय क्यों है तो इसका उत्तर हम देंगे कि गनित मनुश्य के बोधिक चिंतन का विशय रेने के कारण देनिक जीवन में प्रत्यक विक्ति से सम्मंदित महतपूर्ण विशय है इसकी आविश्यक्ता कूली को रुपए के हिसाब से लेकर अर्थसास्त्रियों वे मंत्रियों तक सभी को रहती है गनित मैतपूर्ण विसाय इसलिए हैं कि इसमें छोटे से छोटे इवक्ति अर्थात कूली से लेकर एक बड़े से बड़े अर्थसास्त्री वे मंत्रियों को नियोजिन के लिए भी पढ़ती हैं गनित की आविश्यक्ता गनित मस्तिस्क में नई रचना अत्मक कल्पनाय उत्पन करने और विचारों की दिशा देने के लिए अवेश्यक्त हैं वास्त्व में गनित व्या अद्वत उपकरना हैं जिसे मानाव प्रतिबा ने सत्य की खोज के लिए निर्मित किया है अगला प्रश्ण है गनित की प्रक प्रकृति को हम द्रशन के अनुष्जार नेमन प्रकार समझ सकते हैं गनित की प्रकृति नेचर ओप मैतमेटिक्स सामाइनत समान समझी जाने वाली वस्तू में अंतर स्वष्ट करना तथा एसमान डिस्परीट दिखाई देने वाली वस्तू में संबंद स्थापित करना यह अनभवों और मुल्यों को व्यवस्तित और परिस्कृत करना एक्स्परेंस एंड वेल्यूस को और बेरिंग्स करके रेफाइनिंग करना नेक्स्ट क्विस्चन यह तो अबयार ने गनित प्रकृतिक प्रकृतिक द्रशन से इसक्रिश्ट के अगला प्रश्ण प्रात्मिक कि स्तर पर गनित को रोचक बनाने की मैध पूर्ण विदिया कौन-कौन सी है अगमन दताने के मन विदी इन वीदियो को हम कभी विशिस तोर पर आपके गनित के एकजाम से पहले पहले लाने का प्रियास करेंगे अगला प्रश्ण है 25 वीदियो को जादा लंबा नहीं करते हुए मैं इन वीदियो को आपके लिए समझाने का प्रियास नहीं करूँगा क्योंकि आगे में नेक्स्ट वीदियो में इसे इंक्लूड करूँगा गनित के धै को समझाने वाले मुख्य बिंदू को अचे हैं गनित के धै को समझाने वाले मुख्य बिंदू निम्न हैं मानसिक वे बहुत्दिक विकास करने का धै हैं सांस्कृतिक धै हैं जीवी को पारजिन तता व्यवसाई का धै हैं अवकास का सदूप योग हैं प्राए पर कि बत्चे गनित से डरते क्यों है अग्ला प्रश्ने से तरह है गनित का सिहसक माता-पीता बड़े भाई-वैिन आदी बत्चे को गनित सिखाते समय गल्ती होने पर आंक दिखाई उसे मारे तो बत्चा पहले अपने गनित सिखाने वाले से डरने लगता है बाद में गणित विसाइस से भी उसे डर लगता है तो ता गणित पढ़ना नहीं जाता बच्चा गणित पढ़ाने वाले शिक्षकों को बच्चे गणित शीखने में रूची ले इसके लिए उन्हें खेल खेल में गणित शीखाना चाहिए शिक्षको माता पिता भाई भाई भाईन की भासा सरल वैस्पष्ट नय होने पर भी बच्चे को गणित सीखने में दिखते पैदा होती है तो बच्चा जब जब गणित सीखने में दिक्कतों का सामना करता है डांट फटकार पाता है अपने आपको अपेस्कृत पाता है या अपने आपको अपमाने तो समझता है तब उसमें गणित के प्रती डर भै पेदा हो जाता है तो आप अपने भावी जिवन में छात्रा दपक के रूप में जब भी गनित पड़ाओं तो बच्चे को डराने की बजाए उसे समझाईए उसे माग दर्सित कीजिए गलत होने पर भी डांट येगा मत बलकि उसका होसला बढ़ाईएगा मैं आपके लिए ये वीडियो अभी एंड करने वाला हूँ क्योंकि समय बहुत ज़ादा हो गया वीडियो को मैं लंबा नहीं करूँगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह के वीडियो पाते रहने के लिए हमारे चैनल NJ Motives को सब्सक्राइब करें और अपने किसी दोस्त की भी हैल्प करने के लिए इस वीडियो को उन तक पहुंचाए मैं आपको बता देता हूँ ग्यान बांटना हर एक के बस की बात नहीं है अगर आप भी अपने दोस्तों के लिए ग्यान का प्री ग्यान का कोर्स अवेलेबल करवाते हैं बीस जिसी का तो उनके लिए ये यूजफुल कंटेंट बहुत ही मददिकार साबित होगा गनित के एक्जाम से पहले पहले उनके लिए ये कंटेंट आप उनको सेर जरूर करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद इसी तरह सपोर्ट करते रहिएगा थैंक्स फॉर वाचिंग वंदे मातरम जय हिंद